नमस्कार दोस्तों, मैं जयंत कुमार और आप देख रहे हैं Chamling Electronics. तो देख तो दोस्तों देख सकते हैं कि आज हमने यहाँ पे एक deepawalichakri बनाया है, Electronic chakri. कितना खूबसूरत लग रहा है दोस्तों देखने में, और इसे हम किस प्रकार से बनाए हैं और किस प्रकार से बनाया जाता है दोस्तों आज हम देखेंगे video में। और दोस्तों यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर और बेल आइकन को दबा लीजिएगा दोस्तों। चलिए हम अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सर्वप्रथम आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे एक दो सीडी जो कैसेट होता था पहले दोस्तों वो लिया है, पुराना वाला जो आपके घर में भी होगा अभी। और इसके लिए साथ ही हम यहाँ पे multi colour R G B L E D लिया है दोस्तों, थ्री कलर एलईडी होता है ये, ठीक है। ये आपको लोकल मार्केट में दो रुपये पीस के हिसाब से मिलेगा। और साथ ही इसका जो पावर सप्लाई जिससे हम इसे चलाएंगे दोस्तों, यहाँ पे हम मोबाइल का बैटरी इस्तेमाल कर रहे हैं। आप दोस्तों यहाँ पे मोबाइल चार्जर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पे जो मल्टी कलर आरजीबी होता है इसमें दो लेग होते हैं, ठीक है, एक बड़ा लेग एक छोटा लेग। तो बड़ा लेग दोस्तों इसका पॉजिटिव होता है और छोटा लेग निगेटिव होता है। चलिए हम आपको टेस्ट करके बताते हैं दोस्तों। और मार्केट से जितना भी एलईडी आप लाएँ तो प्लीज़ सबसे पहले इसे चेक कर लें। देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे माइनस को छोटा लेग में और प्लस को बड़ा लेग में यहाँ पे इस तरह से कनेक्ट कर दिया है। तो दोस्तों देख सकते हैं कि ये कितना अच्छा तरीके से ग्लो करता है। ये ऑटोमेटिक चेंजर चेंजिंग होते रहता है दोस्तों थ्री कलर में। तो दोस्तों इसी प्रकार से इसका ये इस एलईडी का जो है नेचर होता है, इसी तरह से ये जलता है। तो इसी पर हम आज वीडियो बनाने वाले हैं। चलिए हम किस प्रकार बनाते हैं Electronic chakri. तो दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने तो देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने दो एलईडी लिया और साथ में हमने यहाँ पे एक हाथ में मेरा ग्लू स्टिक है और दूसरे हाथ में फेविक्विक है। तो इसे जो जो है दोस्तों इस एलईडी को चिपकाने के लिए हम यहाँ पे ग्लू स्टिक का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप फेविक्विक का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो दोस्तों देख सकते हैं दो एलईडी को इस तरह से हमें यहाँ पे कनेक्ट करना होगा कि इसका जो है दोस्तों बड़ा लेग एक दूसरे के बिल्कुल करीब होना चाहिए, कुछ इस तरीके से देख सकते हैं, बड़ा लेग ये भी बड़ा लेग। तो इस तरीके से यहाँ के इस पर हम इसको एडजस्ट करेंगे। किस प्रकार से एडजस्ट करते हैं आइए हम देखते हैं। यहाँ पे इस तरीके से जो है बल्ब का जो आगे वाला सिरा होता है उसे कुछ इस तरीके से हाथ से पकड़ लेंगे उंगली की सहायता से, और इसका लेग जो है दोस्तों पीछे की तरफ इसे हम इस तरीके से बेंड कर देंगे। और इसमें हम चिपकाने के लिए दोस्तों यहाँ फेवी फेविक्विक का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, आप चाहें तो कर सकते हैं। यहाँ पे हम ग्लू स्टिक की सहायता से इसे हम चिपका रहे हैं। ग्लू स्टिक और सोल्डरिंग आयरन के के द्वारा हम इसे चिपका लेते हैं।
तो देख सकते हैं हमने यहाँ पे एक एलईडी को यहाँ पे चिपका लिया है दोस्तों, और इसे कुछ देर एक दो मिनट के लिए हम छोड़ देते हैं ताकि ये पूरी तरह से जो है चिपक जाए। और साथ ही दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे हमने दूसरा एलईडी को भी उसी हिसाब से चिपकाया है जैसा मैंने यहाँ पे बोला था आपको। देख सकते हैं ये दोनों बड़ा एलईडी बिल्कुल करीब है, बिल्कुल पास पास होना चाहिए, और जो छोटा एलईडी है जस्ट इसके साइड में होना चाहिए। तो ये एक पेयर हो गया दोस्तों, एक जोड़ा हो गया। इस इसी तरह से आपको 10 जोड़ा यहाँ पे बनाना है, जो कि हमने यहाँ पे 20 एलईडी ली है। तो देख सकते हैं तो, तो दूसरा जोड़ा भी हमने यहाँ पे तैयार कर लिया है एलईडी का। सेम प्रोसेस है दोस्तों, बड़ा बड़ा एलईडी एक साथ होना चाहिए, एक बिल्कुल करीब होना चाहिए, ताकि बाद में जो हम इसका कनेक्शन करेंगे तो हमें सहूलियत हो। तो दोस्तों इसी तरह से जो है हमें बीसों एलईडी को जो है बिल्कुल इसी तरह से सेम प्रोसेस इसका जो है मेन बड़ा लेग को करीब में करके कर लेना है, इसे चिपका लेना है, ठीक है। तो 20 एलईडी हमने यहाँ पे इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो 18, 16, 14 एलईडी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब दोस्तों हम चलते हैं इसका कनेक्शन के ऊपर, ठीक है। कनेक्शन करने के लिए सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि अपना एलईडी जो है सही तरह से फिट हुआ या नहीं हुआ, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। ये दोनों बड़ा लेग है दोनों एलईडी का, इसे एक दूसरे से यहाँ पे हम इस तरह से टच करा देते हैं। ये देख रहे हैं ये छोटा एलईडी था और ये वाला बड़ा एलईडी है, ये भी बड़ा एलईडी सॉरी बड़ा लेग है, ये दोनों एलईडी का बड़ा लेग है। तो बड़ा बड़ा जो लेग है दोस्तों उसे एक दूसरे से हम यहाँ पे सोल्डिंग करना है। तो फर्स्ट में जो है सबसे पहले हम इसे एक दूसरे से टच करा देते हैं सिर्फ बड़ा लेग को, और छोटे छोटे जो लेग बच जाते हैं इसके बाद दोस्तों उसे भी हम कुछ इसी तरह से टच करा देंगे यहाँ पे। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने सारे एलईडी को जो है इसका जो है बड़ा बड़ा लेग को एक साथ और छोटा छोटा लेग को एक साथ में यहाँ पे हमने सोल्डरिंग भी कर दिए हैं दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम थोड़ा सा कनेक्शन के लिए हम यहाँ पे मार्किंग कर लेते हैं, प्लस माइनस प्लस माइनस और कुछ इसी तरह का जो है यहाँ पे कनेक्शन होगा, ठीक है। तो इसके लिए कनेक्शन करने के लिए दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने रेड और ब्लैक कलर का जो है वायर ले लिया है और उसे हम टुकड़ा में कर लिया है। तो यहाँ पे कुल मिला के हमें 10 टुकड़ा कर लेना होगा रेड और ब्लैक का। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ब्लैक वायर लेते हैं, सॉरी रेड वायर लेते हैं, और रेड वायर को प्लस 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 के टर्मिनल पे हम यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। प्लस वाले लेग पे जहाँ पे हमने जॉइंट किया था उसे यहाँ से इस तरह से हम कनेक्ट करेंगे।
चलिए हम कनेक्ट कर देते हैं। ये रहा अपना पहला वायर का पहला छोर। अब पहला वायर का दूसरा छोर हम निगेटिव पे नहीं देंगे दोस्तों, इसे हम पॉजिटिव पे ही देंगे, जहाँ पे हमने यहाँ पे मार्किंग किया था। ये अपना एलईडी का प्लस प्लस वाला टर्मिनल है, प्लस प्लस वाला लेग है। तो प्लस प्लस वाला सारे प्लस प्लस वाले लेग को हम रेड वायर से कनेक्ट कर लेंगे एक दूसरे से। यहाँ पे हम दूसरा वायर ले लिए हैं दोस्तों, वायर का टुकड़ा। और इसी तरह से दोस्तों हम यहाँ पे सारे प्लस प्लस को एक दूसरे से सीरीज़ कर लेंगे हम। तो देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे सीरीज़ कर लिया है सारे एलईडी का प्लस प्लस वाले लेग को। अब दोस्तों बारी आती है माइनस माइनस वाले लेग का सीरीज़ करने के लिए। तो चलिए हम कर लेते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पे ब्लैक वायर का इस्तेमाल किया है और इसे भी सोल्डिंग की सहायता से हम सोल्डिंग कर लेते हैं, एक दूसरे से सीरीज़ कर लेते हैं। ये रहा अपना पहला टुकड़ा और ये हम ले लिए दोस्तों, दूसरा वाला टुकड़ा ले लिए। दोस्तों मेरा चैनल में यदि नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह का नया नया प्रोजेक्ट वाला वीडियो आपको आपके मोबाइल तक आप तक पहुंचता रहेगा। और देख सकते हैं कि दोस्तों हमने यहाँ पे टोटल जो है कुल सारे एलईडीज़ को एक दूसरे से सीरीज़ कर लिया है, प्लस प्लस को एक साथ और माइनस माइनस को एक साथ। ठीक है, तो अब दोस्तों हम यहाँ पे सप्लाई वायर जो इसे हम सप्लाई देंगे दोस्तों, उसके लिए हम यहाँ पे रेड और ब्लैक का ही वायर का ही इस्तेमाल किए हैं। रेड वायर को रेड वाले टर्मिनल पे, प्लस वाले टर्मिनल पे कनेक्ट करेंगे और ब्लैक वाले को ब्लैक वाले पे कनेक्ट कर लेंगे। चूँकि ब्लैक वायर से हम यहाँ पे पॉजिटिव सॉरी निगेटिव वोल्ट देंगे इसे, और रेड जो वायर हम कनेक्ट कर रहे हैं दोस्तों अभी, उसमें हम पॉजिटिव इसे सप्लाई देंगे। ये अपना सप्लाई वायर है, ये आप कुछ लंबा ही रख दीजिएगा। और दोस्तों यहाँ देख सकते हैं कि हमने इस वायर की मजबूती के लिए इस वायर को भी यहाँ पे ग्लू स्टिक से चिपका दिया है। और दोस्तों देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे जो दूसरा वाला दोस्तों सीरीज के सेट जो बचा था अपना, उसे हम जो एलईडीज के लेग है दोस्तों उसे कवर करने के लिए हम इसे पीछे की साइड से यहाँ पे ग्लू स्टिक से यहाँ पे हमने चिपका लिया है चार जगह पे, और इस तरह से अपना मजबूत हो जाता है। अब दोस्तों बारी आती है इसका टेस्टिंग का। चलिए हम टेस्ट करते हैं जो अपना लाइट chakri, deepawalichakri, Electronic chakri किस प्रकार काम करता है और कैसा बना है अपना। चलिए हम चेक करते हैं और इसे सप्लाई देते हैं। तो पॉजिटिव को दोस्तों रेड वाले में और निगेटिव को काला ब्लैक वाले में हम कनेक्ट कर दिए हैं। दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत ही अच्छा देखने को मिल रहा है हमें। यहाँ पे लग रहा है जैसे ये चकड़ी जल नहीं रहा दोस्तों, ये घूम रहा है, ठीक है। अब दोस्तों हम थोड़ा सा इसे आपको अंधेरे में दिखा देते हैं किस प्रकार से ये काम करता है, किस प्रकार देखने को मिलता है हमें। तो हम यहाँ पे अभी रूम का लाइट को ऑफ करने वाले हैं और ऑफ स्थिति में हम दिखाते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे रूम का लाइट को सारे एलईडी को बंद कर दिया, ऑफ कर दिया। तो दोस्तों देख सकते हैं अंधेरा में कितना अच्छा लग रहा है देखने में। तो दोस्तों आप भी इसी तरह से जो है सेम प्रोसेस तरीका से आप बना सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा, और यदि अच्छा लगा हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिए और हो सके तो जितना अपने फ्रेंड यार के साथ शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। अब दोस्तों हम मिलते हैं नए फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।